हेलो दोस्तों, मैं नैन्सी आप सभी का स्वागत करती हूँ AudioBook चैनल में। आज के चित्रकार हैं Nandlal Basu. सबसे पहले बात करते हैं जन्म एवं उनकी शिक्षा के विषय में। Nandlal Basu अवनींद्रनाथ के प्रमुख शिष्यों में से एक थे। आप मास्टर मोशाय नाम से प्रसिद्ध थे। सहज, सरल और निरभिमानी बसु उन कलाकारों में से थे जिन्होंने धन और यश का मोह त्याग कर सच्चे मन से कला की साधना की थी। उनकी जन्मतिथि के बारे में विद्वानों में विवाद हैं। कुछ ने उनकी जन्मतिथि 3 सितंबर सन अठारह सौ बयासी ईस्वी व कुछ ने 3 दिसंबर सन अठारह सौ तिरासी ईस्वी स्वीकृत की है। उनके पिता पूर्णचंद्र बसु बिहार में खड़गपुर के स्थापत्य शिल्पी थे। उनकी मां सुरुचि क्षेत्रमणि संपन्ना थी। नंदलाल की बचपन से ही कला के प्रति रुचि थी। संभवतः यह गुण उन्होंने अपने माता पिता से ग्रहण किए, जो कला में पारंगत थे। जब वे आठ वर्ष के थे तो उनकी मां का देहांत हो गया। सोलह वर्ष में आपने माध्यमिक शिक्षा पूर्ण की और वे कोलकाता आ गए, जहां उन्होंने जनरल असेंबली कॉलेज में प्रवेश लिया, किंतु उनमें समाहित कला रुचियों ने उन्हें चित्रांकन हेतु प्रेरित किया। वे कॉलेज के कसे हुए वातावरण से शीघ्र ही ऊब गए। वे संस्कृत व्याकरण पढ़ते समय भी आड़ी तिरछी रेखाएं बनाते रहते, परिणामस्वरूप इंटर की परीक्षा में अनुत्तीर्ण हो गए। घर वालों ने हारकर उन्हें वाणिज्य कॉलेज में दाखिला दिला दिया, किंतु यहाँ भी वे असफल रहे। अतः उन्होंने तीस वर्ष की आयु में कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट्स में दाखिला लिया। इस समय ई वी हेवल art स्कूल के प्रिंसिपल थे और Abanindranath Tagore vice principal. Nandlal art school में प्रवेश के लिए सिफारिश प्रमाण पत्र के साथ साथ अपनी तूलिका द्वारा निर्मित महाश्वेता का चित्र भी लाए थे। हेवल ने उनका चित्र देखते ही उनमें भावी चित्रकार के गुण देखे और इन्हें प्रवेश दे दिया। कम उम्र में ही आपने प्रसिद्धतम चित्र सती और नौकाविहार बनाया। आपने माइकल एंजेलो, राफेल के चित्रों की प्रतिकृतियां भी बनाई। राजा रवि वर्मा के चित्रों से भी वे प्रभावित हुए। सन 1917 ईस्वी में श्री अवनींद्रनाथ ठाकुर से शिक्षा दीक्षा प्राप्त करने के बाद कोलकाता में गुरु रविंद्रनाथ द्वारा स्थापित विचित्रा नामक कला शिल्प केंद्र और ओरिएंटल स्कूल ऑफ आर्ट्स का इन्हें प्रिंसिपल नियुक्त किया गया। अपनी संस्था गीतांजलि आदि रचनाओं के लिए चित्र बनाए। सन 1922 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art की नौकरी छुड़ा गुरुदेव इन्हें विश्व भारती कला भवन का अध्यक्ष बनाकर शांतिनिकेतन ले गए और यहाँ कला भवन के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली।
सन 1924 ईस्वी में आपने रविंद्रनाथ टैगोर के साथ बर्मा, मलाया, चीन, जापान की यात्राएं की और चार माह तक उन देशों की चित्रण पद्धतियों का अध्ययन किया। कला भवन में रहकर आपने आसपास के गांवों के चित्र बनाए, जिनमें संथाल स्त्री पुरुष एवं कन्याएं आदि प्रमुख थीं। आप चौहत्तर वर्ष की आयु तक शांतिनिकेतन में रहे और साथ ही यहाँ पर मंच सज्जा एवं सजावट में अपना सहयोग देते रहे। इस प्रकार आपने प्राचीन तथा अर्वाचीन, देशी तथा विदेशी मुगल एवं राजपूत, कांगड़ा और पहाड़ी कला की प्रारंभिक शैलियों, सभी प्रकार के चित्र अंकित किए, जिनके विषय में विभिन्नता देखकर आश्चर्य होता है। नंदलाल बोस को गहरे रंगों और कृत्रिम रूपों से बेहद परहेज था। इन्होंने अपने चित्रों में मौलिकता पर जोर दिया। आपका कथन था कि कला तभी जिंदा रह सकती है जब वो प्रगतिशील हो और उसमें अजंता या विलायत कहीं से भी चोरी नहीं की गई हो। यह सत्य है कि संभवतः हेवल जैसे कलामर्मज्ञ, अवनींद्रनाथ जैसे कला गुरु और रविंद्रनाथ टैगोर जैसे कलापारखी उनके जीवन में न आए होते तो Nandlal Basu की प्रतिभा शायद किसी अंधेरे कोने में टिमटिमाती रहती। विभिन्न माध्यमों का चित्रांकन बसु ने टेम्परा, वॉश, जल रंग, पेंसिल, स्याही, रंगीन pen, linocut, dry point, mount board पर टेम्परा आदि पद्धतियों से लगभग दस हजार से अधिक चित्रों का निर्माण किया। पेंसिल रंगों एवं ब्रश द्वारा आपने अनेक कार्डों पर चित्र तैयार किए, जिन्हें वे मित्रों, छात्रों और शिक्षकों को भेज देते थे। स्टेला क्रेमरिश ने मास्टर मोशाई के चित्रों की चर्चा करते हुए कहा है, उनके रेखाचित्र, ऑटोग्राफ्स चित्र और कार्ड चित्र आधुनिक भारतीय चित्रकला के बहुमूल्य रत्न हैं। अब बात करते हैं नंदलाल बोस के चित्रों के विषय में। आपके प्रमुख चित्रों में 1907 ईस्वी में बना सती, सन 1908 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art की प्रथम प्रदर्शनी में बनाए दो चित्र, चिता पर पड़ती हुई सती और सती का देह त्याग प्रदर्शित किए। इसी वर्ष उत्तरी और दक्षिणी भारत का भ्रमण किया और कर्ण का सूर्य पूजन चित्र बनाया। 1909 ईस्वी में चयनिका काव्य संग्रह के लिए चित्र बनाए। सती, गांधारी, भीष्म प्रतिज्ञा, सावित्री और यम, नौका विहार। सन 1910 ईस्वी में पद्मिनी और भीम सिंह, एकलव्य और अहल्योद्धार चित्र बनाए। 1911 में धनुर्विद्या सिखाते हुए द्रोण, 1912 में पार्थसारथी, 1913 में उमा की जल समाधि, शिव का विषपान है।
1910 से 1914 के बीच डॉक्टर आनंद कुमारस्वामी और भगिनी निवेदिता के संयुक्त लेखकत्व में Myths and Legends of the Hindus and Buddhists के लिए चित्र बनाए। 1916 में मीराबाई, बेताल, पंचविंशति, 1917 में रविंद्रनाथ ठाकुर के काव्य संग्रह गीत वितान के लिए चित्रांकन किया। कृष्ण और अर्जुन व वर्षा से धुला कोणार्क। 1923 में तूफानी रात, 1924 में प्वेपान से, 1925 में कुरुक्षेत्र, 1926 में उत्तरा, जमुना और गंगा, गुरु अवनींद्रनाथ, उन्नीस सौ उनतीस में शांति निकेतन क्षितिज चित्र का निर्माण, बनारस का एक दृश्य पोस्ट कार्ड पर स्याही व पेन माध्यम में। 1930 में शतरंज खेलते कौरव पांडव व दांडी कूच 1931 में सहजपथ पुस्तक के लिए चित्र बनाए। ग्रीष्म, संध्या, बसंत, पतझड़ और रात्रि की रचना की। 1932 में काली नृत्य, महिषासुर मर्दनी और दुर्गा 1936, 1948, उन्नीस और उन्नीस सौ इक्यावन में ऐसे अनेक चित्र बनाए। 1938 में प्रकृति दृश्य में आदमी, गुरुदेव और नर्तकी, चीड़ का जंगल, अजय के समीपस्थ वन विहार, ड्राई पॉइंट माध्यम में। 1941 में सरस्वती, कागज पर टेम्परा माध्यम में 1943 में महिषासुर मर्दिनी, रेखांकन द्वारा। मायावती आश्रय जलरंग में 1943 में बाराकर नदी, हजारीबाग मार्ग जल रंग में। 1944 में मुकदूम कुंड जल रंग में। राम किंकर का शिल्प जल रंग में 1946 में पुष्प लिए हुए महिला सिल्क पर टेम्परा माध्यम में। उन्नीस सौ सैंतालीस में पिछड़ा पानी जल रंग में संध्याकाल कागज पर टेम्परा माध्यम लकड़बग्घा तूलिका एवं स्याही द्वारा 1948 में राजी में लालबंद जल रंग में नदी किनारे गोपालपुर मृग तूलिका एवं स्याही द्वारा उन्नीस सौ उनचास में गोलपाड़ा कोपाई जल रंग में कोपाई नदी ड्राई पॉइंट में 1950 में सांथालों का लबाई नृत्य जल रंग में उन्नीस सौ बावन में डोलन चंपा कागज पर टेम्परा माध्यम उन्नीस सौ तिरपन में अंताशी पुष्प पोस्ट कार्ड पर रंगीन पेंसिल द्वारा अरहर का पौधा। उन्नीस सौ चौवन में देवदासी कागज पर कोलाज एक बछड़ा, लाल इमली, सिद्ध पुरुष पेन द्वारा 1955 में बकरियां जलरंग में चंडालिका सिल्क पर तूलिका रेखांकन द्वारा। अच्छे कला शिक्षक आचार्य Nandlal Basu की शिष्य परंपरा की आशातीत वृद्धि हुई। वे एक अचल और अच्छे कला शिक्षक थे, जो अपने और विद्यार्थियों के मध्य दूरी लगभग नहीं के बराबर रखते थे। यही कारण था कि वे एक लोकप्रिय शिक्षक रहे। देश की अनेक प्रतिभाएं आपके निर्देशन में कला शिक्षा प्राप्त करने आती रहीं।
नंदलाल स्वयं अमूर्त कला को अधिक पसंद नहीं करते थे, किंतु वे अपने शिष्यों को उनको पूर्ण स्वतंत्र शैली को अपनाने के लिए प्रेरित करते थे। वे अपने प्रत्येक विद्यार्थी को उनके जन्मदिन की खुशी में नया कार्ड बनाकर देते थे, परंतु विद्यार्थी से यह अवश्य अपेक्षा करते थे कि वे भी उन्हें अपना नया कार्ड चित्र भेजने का दायित्व निभाएंगे। Nandlal Basu गांधी जी से अत्यधिक प्रभावित थे। उन्होंने कूची के साथ साथ आवश्यकता पड़ने पर तिरंगा भी हाथ में लिया। वे बापू की तरह स्वयं भी चरखा काटते थे। उन्होंने असहयोग आंदोलन और उसके बाद 1930 ईस्वी में नमक आंदोलन में भाग लिया। इसी वर्ष का उनके द्वारा चित्रित चित्र डांडी कूच उनके श्रेष्ठ चित्रों में गिना गया। स्वाधीनता आंदोलन के अन्य प्रमुख नेताओं के साथ बसु के अच्छे संबंध थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आग्रह पर चित्र साधना घर के लिए मत करो के आह्वान पर बसु ने अनेक चित्रों का निर्माण किया। आपने लखनऊ के कांग्रेस अधिवेशन में छात्रों के साथ मिलकर भारत कला प्रदर्शनी आयोजित की व पुनः सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में फैजपुर कांग्रेस अधिवेशन में मंच व तोरण की सज्जा की। सन उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस ईस्वी में हरिपुरा पोस्टर बनाए। हरिपुरा कांग्रेस के पंडाल की साज सज्जा में योगदान दिया। पल्ली अधिवेशन में किसान जीवन का चित्रण किया। स्वाधीन भारत के संविधान की पांडुलिपि का अंकन भी उन्हीं के निर्देशन में हुआ था। आइए बात करते हैं उनके द्वारा बनाए भित्ति चित्रों के विषय में। Nandlal Basu द्वारा निर्मित भित्ति चित्र कला भवन, शांतिनिकेतन तथा बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में देखने को मिलते हैं, जिस पर अजंता का प्रभाव दिखाई देता है। सन 1916-17 ईस्वी में ख्यातिनाम वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु के निमंत्रण पर कोलकाता के पैतृक निवास पर सुरेंद्रनाथ के साथ मिलकर भित्तिचित्र बनाए। विज्ञान मंदिर कोलकाता में भी भित्तिचित्र बनाए। सन 1921 ईस्वी में बाघ गुफाओं के चित्रों की अनुकृति की। शांति निकेतन में पुरातन पुस्तकालय भवन की दीवारों को सज्जित किया। उमा का दुख व उमा प्रायश्चिते, वीणा वादिनी और वर्षा आत्मा चित्र बनाए। सन 1928 ईस्वी में शांतिनिकेतन में हल कृष्णोत्सव की स्मृति में इतालवी भित्ति लेप चित्र शैली में एक विशाल भित्तिचित्र बनाया, जो कि श्रद्धा, उत्साह और भारतीय ग्रामीण संस्कृति का परिचायक है। सन 1933 ईस्वी में पुराने पुस्तकालय के भवन में भूमितल की सामने वाली दीवार पर राजस्थानी शैली के चित्र बनाए।
सन उन्नीस सौ उनतालीस में बड़ौदा महाराज ने कीर्ति मंदिर की साज सज्जा के लिए बुलाया और आपने गंगावतरण चित्र की रचना की। सन 1942 ईस्वी में शांतिनिकेतन में चीनी भवन की दीवार को सजाने के लिए जलता देवदार और नटी की पूजा भित्तिचित्रों की रचना की। दोस्तों, बसु ने कला संबंधी कुछ पुस्तकें भी लिखी। शिल्प कला रूपावली एवं शिल्प कथा या चर्चा उनकी मुख्य रचनाएं हैं। सन 1944 में शिल्प कथा ग्रंथ में आपने दस कला लेखों का समायोजन किया है, जिसके अंतर्गत चित्रों के प्रकार, कला के मानदंड, रंग आदि से संबंधित उल्लेख है। साथ ही तीन प्रकार के चित्र, अनुकारक, व्यंजक और छांदसिक का उल्लेख किया है। इसी प्रकार उत्तर भारत की यात्रा के दौरान सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा से प्रभावित होकर उस पर लेख लिखा तथा डॉक्टर आनंद कुमारा स्वामी के साथ myths and legends of Hindu and Buddhist ग्रंथ लिखा और उसकी सज्जा की। सन 1940 में विश्व भारती त्रैमासिक में सजावटी कला नाम से लेख प्रकाशित हुआ। सन 1943 में मायावती अद्वैत आश्रम के स्वामी पवित्रानंद के साथ हुए वार्तालाप के आधार पर लिखा हुआ उनका लेख कला एक साधना प्रबुद्ध भारत में प्रकाशित हुआ। सन 1948 में देश में शिल्प गुरु अवनींद्रनाथ ठाकुर लेख प्रकाशित हुआ। बसु के चित्र आधुनिक कला संग्रहालय, नई दिल्ली, भारत कला भवन, भोपाल, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, वाराणसी, कला भवन, शांतिनिकेतन एवं अन्य व्यक्तिगत संग्रहों में उपलब्ध हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं Nandlal Basu को मिले पुरस्कार एवं सम्मान के बारे में। बसु की कला क्षेत्र को देन तथा महान कला गुरुता से प्रभावित होकर सन 1950 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने उन्हें डी लिट की उपाधि से विभूषित किया। सन उन्नीस सौ बावन में विश्व भारती ने शैक्षिकी जगत के सर्वोच्च सम्मान देशिकोत्तरम से उन्हें विभूषित किया। सन उन्नीस सौ तिरपन में शांतिनिकेतन आश्रमिक संघ ने उनके सम्मान में अर्घ्य दान उत्सव का आयोजन किया। सन उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने आचार्य को उनकी कला संबंधी सेवाओं एवं उपलब्धियों के लिए पद्म विभूषण से सम्मानित किया। सन उन्नीस सौ छप्पन में ललित कला अकादमी, नई दिल्ली के अधिसदस्य के रूप में चुने गए। सन उन्नीस सौ सत्तावन में कोलकाता विश्वविद्यालय ने बसु को डी लिट की उपाधि से सम्मानित किया।
सन उन्नीस सौ अट्ठावन में ललित कला अकादमी, कोलकाता ने उन्हें रजत जयंती पदक प्रदान किया। सन उन्नीस में रविंद्र भारती विश्वविद्यालय ने उन्हें डी लिट उपाधि प्रदान की। सन 1965 में ही एशियाटिक सोसाइटी, कोलकाता ने उन्हें रविंद्र शताब्दी पदक प्रदान किया। ओरिएंटल सोसाइटी ऑफ आर्ट्स द्वारा 500 रुपये का पुरस्कार मिला। इस पुरस्कार की राशि से आपने उत्तरी भारत, बनारस, मथुरा, वृंदावन का भ्रमण किया और वहां की स्थापत्य कला एवं मूर्तिकला का अध्ययन किया। आप पहले भारतीय चित्रकार थे जिनकी कलाकृतियों पर सर्वप्रथम रंगीन वृत्तचित्र डॉक्यूमेंट्री तैयार किया गया। बसु की मृत्यु 16 अप्रैल सन 1966 को हुई। दोस्तों, इस ऑडियो में आज इतना ही। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।